यह सब कुछ की पॉइंट्स दिली युणिवरस्टी में जो स्कोलर्शिप्स हैं तब से पहले जो है वह है मेरिट पे स्कोलर्शिप देती है अकैडमिक परफॉर्मस पर और जो दूसरा स्कोलर्शिप है वह है financial assistance माली मदद यह scholarship eligible students को मिलता है ता उनकी help करने के लिए tuition fees को cover करने के लिए books और दूसरे जो educational expenses है और जो तीसा है वो है need-based scholarship in addition to merit-based scholarship दिली university need-based scholarship भी फराम करती है student को financially support करने के लिए और जो चौता है वो डाइव पॉइंट है वो डाइवर स्कॉलर्शिप दिली युनिवरस्टी प्रोवाइड स्कॉलर्शिप और वे फोर वेरियस फिल्स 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 इसमें humanities आ जाता है sciences आ जाते हैं इसे अजिफ्टोर्श अट्रistoire दोन्हेर स्कॉलर्शिप नहिंगा नंड प्रोवाद्टि करूज को समय है क्युंसिपन प्रोवास्ट्ड जाता जाते हैं डिली युनिवरसिपसलारि में आजिएuses अन मातना प्रिशाइड शां ना ऩी नैश फर्चैंसроб एक्टिविटीज में पर्फॉर्मस के में ताभी स्कोलर्शिप भी फिराम करती है जो पॉइंट नबर सेवन और सबसे आहिम प्रो पॉइंट है वह स्टुदेंट्स इंटरस्टें इन स्कोलर्शिप तर देली उनिवरस्टी शुड रागुलर्ली चेक दा यूनिवरस्टी इस एक्षाल एफस्टेंट वार्श छोर्शिप अनौंस्मेंट और फॉड़ धूप्लिक इस प्रसेश पर ही श्चोलर्शिप पर ये श्चोलर्शिप फिर चॉलर्शिप इंट रहा एंडिव प्रोदिव एंटिव प्र वीज एंटे लेंग टीजविद टलैंग एंटे ल लाफेज लुट्रिंग एलाफेज